हेलो my YouTube family मुझे इतनी ठंड लग रही है कि मेरा मन कर रहा है मैं मास्क पहन के बैठी रहूँ। और यहाँ पे रियांश को भी काफ़ी ठंड लग रही है है ना रियांश? और यहाँ पे पीयू बैठी है, इसको भी ठंड लग रही है। यहाँ पे परी बैठी है, इसको ठंड नहीं लग रही है। आज इतनी ठंड है ना, इतनी ठंड है ना कि धूप का नाम नहीं आया है। अभी मैं आपको बाहर का वेदर दिखाती हूँ। बाय the way हम उठ गए हैं, हमने नाश्ता कर लिया है। और बस अब बिल्कुल ऐसा मन कर रहा है कि लेट जा दोबारा, सफ़ाई वफाई गई बाढ़ में। मन तो ऐसे ही कर रहा है, लेकिन अपने मन की थोड़ी ना सुन सकते हैं। हम अपने मन की बिल्कुल नहीं सुन सकते हैं। हमें करनी पड़ेगी सफ़ाई, जो कि अभी करेंगे हम पंद्रह मिनट बाद, क्योंकि मैं नाश्ता करके अभी बैठी हूँ। प्लेट भी यहीं रखी है, आप देख सकते हो। बहुत ही ज़्यादा ठंड हो रही है और मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है ठंड के मारे। मतलब मैंने आ, ये मेरा पांचवा कपड़ा है ऊपर। पहले मैंने गर्म इनर पहन रखा है, फिर मैंने एक स्वेटर पहन रखा है, फिर ये शॉल और स्वेटर, ये चौथा हो गया, तीसरा, और ये शॉल पांचवा। और दो दो सॉक्स मैंने पहन रखी है और गर्म लोअर पहन रखा है, और उसके मन कर रहा है मैं इसके नीचे भी पजामी पहन लूँ। ये सब देख रहे हैं कि मैं झूठ बोल रही हूँ। मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, मैंने बहुत सारे बहुत सारे कपड़े पहन रखे हैं। जब भी मुझे बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है, देखते हैं अभी क्या होने वाला है। और कल के कपड़े सूखे हुए हैं और वो सूखे ही नहीं है, सही बताऊँ। अब मैं सोच रही हूँ कि उन्हें प्रेस करूँगी, देखते हैं आगे क्या क्या करने वाली हूँ मैं। आप लोग चैनल पे बने रहना और कैसी ठंड के मज़े ले रहे हो आप लोग। वो तो मैंने दरवाज़ा बंद कर रखा है तो थोड़ी राहत है इस वाले रूम में। अब बाहर का मौसम दिखाती हूँ।
जी सारा काम हो गया है, बस आ, मैं नहाकर रेडी हो गई हूँ और सफाई वगैरह भी मैंने कर ली है। सिर्फ यही वाला रूम है ना, ये वाला रूम बचा हुआ है, क्योंकि वही है ना, जब बच्चे घर में होते हैं ना, मेरे से तो कोई काम होता नहीं है। ये वाले रूम को मैंने छोड़ दिया था और बच्चों से बोल दिया था कि सारे जो कपड़े वगैरह हैं ना, उनको यहीं पे छोड़ दो, मैं अपने आप मैनेज कर लूँगी और देख लूँगी कि मुझे कौन से रखने हैं और कौन से मशीन में फेंकने हैं। बच्चों का क्या है ना, एक दिन जीन्स पहनते हैं, दूसरे दिन उसको ना मशीन में डाल देते हैं, तो फिर वो मेरे को वो लगता है कि चल यार बच्चों को नहीं होती हैबिट, तो सर्दियों में ना जीन्स का तो ये है ना कि दो बार भी चल जाती है। तो सारे कपड़े फोल्ड कर कर मैंने अलमीरा में लगा दिए हैं और अब आती है बेड झाड़ने की बारी <laughs> क्योंकि बेड है ना काफ़ी दिनों से मैंने ये बेडशीट झाड़ी नहीं थी और आज मौका लगा है तो मैंने कहा चलो झाड़ देते हैं। और सबसे ज़्यादा गंदा मेरा यही वाला रूम होता है। अच्छा, मैं बच्चों को ना बोल देती हूँ कि ये इस वाले रूम में ना तुम कपड़े रख दो, मैं बाद में देख लूँगी। और बच्चों का रखना मीन्स होता है बिखेरना। और अभी जो बाहर कपड़े रखे हैं अभी तो ये कल फिर फैलेगा, जो रात को ना मैं जो बाहर सूख रहे हैं कपड़े वो सूखे ही नहीं हैं इन द सेंस. और मैं सोच रही हूँ जो बाहर वाले कपड़े हैं उनको दोबारा से लाके इस वाले रूम में सुखा दूँगी, रात भर सूखेंगे तो सही हो जाएंगे।
आते खोलो।
ओ, ये आपने साफ़ करा है? तो आप देख सकते हो, ये देखो रियांश ने सारे सोफे के कपड़े साफ़ कर दिए और रियांश हमेशा ऐसा करता है। और जब मैं पीयू को कहती हूँ तो पीयू भी कर देती है तो मेरे दोनों बच्चे बेस्ट है। चलो इसी बात पे लाइक एंड सब्सक्राइब
एंड शेयर।
तो जी, नीचे का सारा काम ख़त्म करके मैं आ गई हूँ छत पे। छत का बहुत बुरा हाल हो रहा है, जो कि फिर से सफ़ाई करनी पड़ेगी, क्योंकि रात को काफ़ी देर हो गई थी, फिर रात को ठंड भी बढ़ जाती है तो फिर हमने रात को तो कुछ नहीं किया था तो आप देख सकते हो, पूरी छत का बुरा हाल हुआ हुआ है। यहाँ बॉन फायर हो रही थी, हर जगह डस्ट डस्ट हो रही है। देखते हैं, शुरू करते हैं काम। शुरू तो करना ही पड़ेगा, नहीं तो कैसे होगा काम। तो चलते हैं यार, शुरुआत करते हैं। बहुत गंदा हो रहा है, मैं आपको बैक से दिखाती हूँ। इस पे खाना ही खाना पड़ा है।
पार्टी तो हो गई, लेकिन पार्टी के बाद जो सफ़ाई है वो भी हमें ही करनी है। और क्या कहते हैं वही है ना, देखो एक दिन पार्टी तो अगले दिन काम, ये तो होता ही है। और कुछ भी आप कर लो ना तो फैलावा तो होता ही है, और उस फैलावे को समेटना भी होता है तो वही मैं कर रही हूँ। बच्चों का जो भी फैला रखा था, हम सबने ही फैलाया था इन द सेंस तो वो सब मैं समेटूँगी, पूरी छत को फिर से क्लीन करना है, क्योंकि फिर से हमें यहीं बैठना होता है ना तो फिर वही है, ख़राब हो जाती है फिर छत, अच्छे से उसको क्लीन भी करना है। चलिए, क्योंकि अभी हमें ना थर्टी फ़र्स्ट दिसंबर भी यहीं पे बनानी है और ग्रैंड पार्टी होने वाली है न्यू ईयर पे। ग्रैंड क्या मतलब यार, छोटी सी पार्टी जो भी हम करेंगे हमारे लिए वही ग्रैंड हो जाएगी, बढ़िया हो जाएगी, सबसे अच्छी पार्टी हो जाएगी। तो जी सारी चेयर वगैरह को ना मैं साइड कर दूँगी, क्योंकि वही झाड़ू लगाते हुए फिर बीच में आएगी। और ये जो टेबल है ना, ये हमारी छत पे रखे रखे ख़राब हो गई, पहले ये मेरे फ्लोर पे ही पड़ी रहती थी, इसलिए मैंने इस पर ना बेडशीट बिछाई थी, बेडशीट भी गंदी हो गई, इसको मैं धोने के लिए नीचे लेके जाऊंगी। और यहाँ पे बोन फायर करी हुई थी ना, तो ये उसकी राख वगैरह तसले में करी थी, क्योंकि ठंड होती है ना तो बोन फायर लगी होती है तो आग के पास बैठ के थोड़ा हाथ वाथ सेक लेते हैं। और यहाँ पे ये जो राख थी ना, पीयू के पापा इसको इकट्ठा कर रहे थे, वो भी मेरी हेल्प करवा रहे थे, क्योंकि वही मेरे अकेले के बस की नहीं होता इतना काम। फिर नीचे जाके भी बहुत सारे काम हो जाते हैं। ये क्रिसमस ट्री पीयू के पापा ने हटा दिया, टेबल को भी साइड कर दिया, क्योंकि वही है झाड़ू लगा रही हूँ तो सारे में से साइड साइड करते रहेंगे ना सारा सामान, तो फिर मैं अच्छे से ईज़िली झाड़ू लगा सकती हूँ। और क्या कहते हैं, हाँ पूरी छत पे झाड़ू लगाना बड़े मुसीबत का काम हो जाता है, क्योंकि छत छोटी नहीं है, काफ़ी बड़ी है, लेकिन कोई नहीं यार, का, काम हमें ही करना है। और क्या कहते हैं, हम नहीं करेंगे तो कोई और करेगा, लेकिन फिर अपने जो बिखरा हुआ है सामान, मतलब जो हमने हमारी वजह से छत गंदी हुई तो हमें ही साफ़ करनी चाहिए, मेरा ऐसा मानना है। तो चलिए बातों बातों में मेरी छत हो गई है साफ़। तो प्लीज़ जो भी मेरे व्लॉग को फ़र्स्ट टाइम देख रहा है ना, प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। आप सबके सपोर्ट की ना बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, बट कोई नहीं, आएगा मेरे पास भी एक दिन आपका सपोर्ट, आप सबका प्यार। तो यहाँ पे क्या है ना, मैं गर्म पानी रख लेती हूँ क्योंकि फिर पानी नहीं पिया जाता और इतना ठंडा पानी, आजकल जितनी ठंड उतना ठंडा पानी, तो ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है। तो गर्म पानी केटल में भी भर लिया है और एक गिलास रखा है, उसको मैं धीरे धीरे पीती रहूँगी। यहाँ पे मैं लाई थी मेथी और बथुआ, मेथी के सब्ज़ी बना लेंगे और आलू के पराठे और बथुए का रायता, तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो खड़े खड़े ना मेरी हालत सी ख़राब हो रही थी, तो मैंने सोचा चलो यार बैठ के कर लेंगे काम। बाय the way रात को डिनर का टाइम है ये, डिनर के टाइम के बाद ना मैं बैठ गई हूँ टीवी देखते देखते ना मैं ये सब कर लूँगी। और बच्चों को मैंने बिठा रखा है अंदर पढ़ाई करने के लिए, हालांकि वो पढ़ते ही नहीं है, लेकिन हाँ ये है चलो आ, आ, मैं बोलती हूँ तो थोड़ा बहुत जो होमवर्क वगैरह होता है ना वो कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेथी मैंने साफ़ कर दी है, इसके बाद ना मैं बथुआ साफ़ करूँगी। और टीवी में मैंने अपना फेवरेट प्रोग्राम चला रखा है। अच्छा इन सभी बोरिंग कामों के लिए देखो हमें टाइम निकालना पड़ता है, तो वही अपना कोई फेवरेट सीरियल निकाल लगा लो और बस आपका काम ईज़िली हो जाएगा और आपका टाइम भी पास हो जाएगा। मैं तो ऐसे ही करती हूँ, सॉन्ग चला लेती हूँ मॉर्निंग में, नहीं तो कोई टीवी पे कुछ बिग बॉस वगैरह लगा लेती हूँ। मतलब कुछ ना कुछ एक्टिविटी, हमें मनोरंजन भी चाहिए ना, इतना काम के बाद तो सारा दिन फिर काम ही करते रहो। तो यहाँ बाय the way मैं बैठी हुई थी ना और एकदम फिर से मुझे ठंड लगी, मैंने फिर से जैकेट पहन ली। फिर मुझे याद आया अरे यार मुझे तो बर्तन भी मांजने हैं। यहाँ पे मैंने बॉयल करने के लिए रखे थे आलू, क्योंकि मैं वही आपको बता रही हूँ ना मॉर्निंग में ना इतना हो नहीं पाता है, तो वही मैं आलू अभी बॉयल करके रख दूँगी। मेथी वगैरह मैंने देखो साफ़ कर ही ली है और बथुआ भी मैंने साफ़ कर लिया। बथुआ मैं कल ही बॉयल करूँगी और मेथी वगैरह मैं काट के रख दूँगी, क्योंकि मॉर्निंग में ना आ, सिर्फ आटा मुझे गूंदना पड़े। तो ये देखो फिर से मैंने जैकेट उतार दिया, यार ठंड इतनी है ना तो मेरे को जब भी ठंड लगती है ना मैं ये नहीं सोचती कि फिर पहननी पड़ेगी फिर उतारनी पड़ेगी, मैं फटाफट पहन लेती हूँ। यहाँ पे मैंने मेथी कट करके रख रही हूँ ताकि जब मुझे सुबह ना कोई भी दिक्कत ना हो, क्योंकि मैं मेथी का आटा गूंद कर ना आलू के पराठे बनाऊँगी। आलू भरकर मेथी के आटे में पराठे बहुत टेस्टी लगते हैं और बथुए के रायते के साथ तो बहुत ज़्यादा टेस्टी। अच्छा यहाँ पे ना दोनों बच्चों को फिर डिनर तो कर लिया था, लेकिन उनको फिर से ना वही भूख लग जाती है। फिर मैंने कहा अब खाना नहीं मिलेगा, अभी आपको दूध मिलेगा। बच्चे दूध तो बिल्कुल भी नहीं पीते हैं, पता नहीं क्यों ऐसे आनाकानी करते हैं। सबसे ज़्यादा तो रियांश करता है, पीहू तो फिर मैं कह रही हूँ पी लेती है, लेकिन रियांश बिल्कुल नहीं पीता है। अच्छा आप लोगों को मेरे व्लॉग कैसे लगते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। यहाँ पे दूध गर्म हो रहा है ना, तो साथ साथ ही जो मेरे बर्तन धुले हुए रखे हैं ना मैं उनको भी आ, लगाती रहूँगी। इससे मेरा टाइम ना बहुत ज़्यादा बचता है और दूध के पास खड़े रहो ना, ऐसा लगता है दूध गर्म ही नहीं हो पा रहा है। तो वही है, थोड़ा टाइम को मैनेज करते हुए चलना चाहिए। इसी तरह मैं अपने सारे कामों को निपटा लेती हूँ। अब देखो मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट की तैयारी मैं रात को ही कर ली है तो मेरा आधा काम ना सुबह का अभी मैंने ख़त्म कर दिया है। देखो थोड़ा टाइम तो लगता है, एक डेढ़ घंटा लगा था मुझे पूरे काम में, लेकिन वही है ना, अगर हम यही काम सुबह करेंगे तो फिर हो नहीं पाएगा। अच्छा सारे बर्तन मैंने लगा दिए हैं और थोड़े से बर्तन जो पड़े हुए थे ना, उनको भी मैं मांज के रख दूँगी। यार ऐसे ही थोड़े कामों को मैनेज करना पड़ता है, तभी आपके काम है जो ईज़िली हो पाते हैं। अच्छा बहुत ज़्यादा ठंड हो रही थी ना आज, बहुत ही ज़्यादा। तो मैंने ना ये म्यूज़िक निकाला है, इसमें ना मैंने अपना केटल रखी है ना मेरे पास गर्म पानी की तो वही पानी गर्म कर कर के मैंने म्यूरजग में डाला है। बड़ी राहत मिली है मतलब गर्म पानी में बर्तन धोए ना, बर्तन बर्तन भी बहुत अच्छे से साफ़ हो गए और मेरे हाथों को भी बहुत ज़्यादा आराम मिला। अच्छा किचन क्लीन करके मैं चली गई थी, फिर से मैं आपसे मिली हूँ मॉर्निंग में बच्चों के लंच बनाने, वही सुबह की शुरुआत बच्चों के लिए बनाना है लंच। और रियांश की थोड़ी सी ना तबीयत ख़राब है तो मैंने आज रियांश को नहीं भेजा है, लेकिन तैयारी वही करी थी जो मैंने आपको देखा ही था, आप रात को पूरी तैयारी कर दी थी। तो यहाँ पे मुझे इतनी ठंड लग रही थी ना, मैंने शॉल भी ले लिया। तो यहाँ पे मेथी मैं धो के ले आई हूँ और देखो कितना अच्छा हुआ ना, मैंने रात को ही अपने सारे काम कर लिए तो सुबह सुबह मुझे मेथी काटनी नहीं पड़ी, धोनी, सिर्फ धोते ही मैंने आटा लगा लिया। अब आटे को थोड़ी देर रेस्ट देंगे, इतने में आलू भी छिल के रख दूँगी और आलू का जो बैटर है ना वो मैं बना लूँगी। और इसी तरह मैं अपने कामों को ना आसान बना लेती हूँ। रात को मेरे को जो टीवी पे प्रोग्राम देखना था वो भी देख लिया मैंने और मेरा सारा काम भी हो गया। तो आ, काम के साथ मनोरंजन भी हो गया <laughs> तो एंटरटेनमेंट विद वर्क हो जाता है। तो चलिए यहाँ पे आलूओं को मैंने मैश कर लिया है, मसाला वगैरह वही बेसिक सा नमक मिर्च हल्दी और सॉरी नमक मिर्च और धनिया पाउडर मिलाया मैंने आलू की पिट्ठी बनाने के लिए। तो यहाँ पे मेथी का जो आटा है ना वो थोड़ा सॉफ्ट हो गया, इतने में बच्चों के कपड़े प्रेस कराई थी और पीहू को उठाकर भी आ गई थी। यहाँ पे बस परांठियाँ बनकर रेडी हो गई है। दो परांठे मैं पीहू को दूंगी और कभी-कभी वो खा के जाती है, लेकिन आजकल नहीं खा के जा रही है। और यहाँ पे बस दही दी है मैंने पीहू को, क्योंकि फ्रिज की दही थी तो वो नॉर्मल हो जाएगी स्कूल में जाते जाते। तो देख सकते हो आप पीहू रेडी हो गई है, उसके बाद मैं उसके कंघी वगैरह कर दूँगी। जी यहाँ पे पीहू बिल्कुल रेडी हो गई है, बस अपने शूज़ पहनकर नीचे निकल ही रही है। और मुझे इतनी ठंड लग रही है ना कि मैंने अपनी नाक को भी पैक कर लिया है। यहाँ पे पीहू <laughs> जा रही है तो मैं पीहू को बाय कर रही हूँ। और एकदम वो सुबह सुबह बाहर आओ ना तो नाक पे इतनी तेज़ हवा लगती है कि आपको तभी जुकाम हो जाता है। तो वही अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। और इसके बाद ना मैंने सारे घर की सफाई कर ली थी, फिर मैं आ गई हूँ छत पे, क्योंकि धूप इतनी अच्छी निकली हुई थी ना, थोड़ी कम थी, ज़्यादा तेज़ नहीं थी धूप। तो यहाँ पे सारा काम निपटा कर मैं बथुए के रायते के साथ विद हरी चटनी और मेथी आलू के पराठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। यहाँ पे रियांश खेल रहा है और मैं कर रही हूँ नाश्ता, रियांश ने भी कर लिया है नाश्ता। तो इसी तरह ये वाला व्लॉग भी यहीं पे ख़त्म करती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।